दोस्तों, हमारी सीरीज चल रही है Peter Byrne की बुक Shikari Sahib, और उसमें Jim Corbett की मैन ईटर hunting की कहानियों का रिव्यू किया गया है। और आज की हमारी कहानी है Tallades Man Eater। सन 1929 की बात है कि उस टाइम पर कुमाऊं में कई सारे मैन ईटर एक्टिव थे। उस टाइम पर पांच मैन ईटर टाइगर ऑपरेट कर रहे थे। उसमें से थे चौगड़ टाइगर्स, जिसमें कि एक टाइग्रेस और एक उसका बच्चा था, और उसके अलावा तीन थे तल्ला देश में। अब इसमें पीटर बोलते हैं कि अगर चौगड़ टाइगर्स की बात आती है, जो कि Jim Corbett की बुक नंबर फाइव में आता है, जिसमें हाइपोथीसिस के बारे में डिस्कशन किया गया है, जिसमें चौगड़ मैन ईटर का कब उसकी सहायता करता था शिकार में, तो वो जो कब था, भले ही वो कब था, लेकिन वो एक्टिव टाइगर था और पावरफुल टाइगर था। वो इतना शक्तिशाली था कि वो चाहता तो डियर भी मार सकता था, खुद को भी खिला सकता था और अपनी मां को भी खिला सकता था। अब जो तल्ला देश के टाइगर्स थे वो नेपाल से बहुत ज्यादा दूर नहीं थे, शारदा नदी भी पास में ही थी। अब 1929 में नैनीताल के डेप्यूटी कमिश्नर थे विवियन, वो Jim Corbett के फ्रेंड थे और उन्होंने कॉर्बेट से बोला कि जरा चौगड़ टाइगर्स का मामला देखो। कॉर्बेट फौरन राजी हो गए, लेकिन ये बात रिकॉर्ड में नहीं है कि किस वजह से उन्होंने पहले चौगड़ टाइगर्स का मामला पेंडिंग कर दिया और उन्होंने कहा पहले निपट लेते हैं तल्ला देश के टाइगर से। तो कॉर्बेट ने विवियन से कहा कि पहले अल्मोड़ा वाले बिल बेयंस ने जो रिक्वेस्ट करी है उसको देख लेता हूं तल्ला देश में, फिर आपकी रिक्वेस्ट देख लूंगा चौगड़ के लिए। और वो निकल पड़े तल्ला देश के लिए। कॉर्बेट चार अप्रैल को रवाना हुए तल्ला देश के लिए। कॉर्बेट की तबीयत ठीक नहीं थी, वो एक शूटिंग पार्टी के साथ शिकार कर रहे थे। उनका जो विंटर होम था कालाडूंगी में, उससे कुछ माइल्स की दूरी पर बिंदु खेड़ा में। और हुआ उसमें यह था कि जो इनकी शूटिंग पार्टी थी, जो शिकार पार्टी थी, उसमें बहुत सारे हाथी बुलाए गए थे और एक हाथी के हौदे में Jim Corbett बैठे थे और उनके साथ कोई साथी बैठा था जिसका उन्होंने नाम मेंशन नहीं किया है। कॉर्बेट को बिना बताए उस साथी ने गोली चला दी थी और उनके कान का पर्दा ऑलमोस्ट फट चुका था और वो बहुत ही दर्द दे रहा था। अब जब कॉर्बेट ने अपना इनिशियल ट्रीटमेंट कराया कालाडूंगी में, तो डॉक्टर ने बोला कान का पर्दा फट गया है। और बाद में यही बात रिकन्फर्म करी नैनीताल के सिविल सर्जन कर्नल बार्बर ने। अब दोनों डॉक्टर्स को जो शंका हुई थी, जिसको कि उन्होंने कॉर्बेट को नहीं बताया था कि कान का पर्दा फट गया है और इन्फेक्शन फैल गया है और कान में मवाद भर गया है, और क्योंकि उस टाइम पर एंटीबायोटिक्स नहीं थी तो इसलिए ये ट्रीटमेंट बहुत ही मुश्किल था। अब इस दौरान कॉर्बेट अपने घर पे रहे और उनकी फैमिली, जिसमें कि उनकी दो बहनें शामिल थी, उन्होंने कॉर्बेट की देखरेख की। अब कुछ दिन बाद कॉर्बेट ने जंगल में जाना बेहतर समझा, क्योंकि वही उनका दूसरा घर था और उन्होंने शायद अपने इस इन्फेक्शन और इस ट्रीटमेंट से निजात पाने के लिए जंगल जाना सोचा होगा। अब लगता है कॉर्बेट को जंगल में जाने का बहाना चाहिए था और वो बहाना मिल गया उनको Tallades Man Eater के रूप में। लेकिन जो भी हो, कॉर्बेट बहुत ही टफ इंसान थे। इस बात की अमेरिकन्स भी तारीफ करते हैं। उनके कान में मवाद था, बहुत ज़्यादा दर्द होगा, सुन भी नहीं पा रहे होंगे और उसके बाद चल दिए मैन ईटर के शिकार पर। अब शायद कॉर्बेट ने सोचा हो कि अकेले इस दर्द को क्यों सहना, क्यों ना इस टाइम का उपयोग किया जाए दूसरों की मदद करने में, जैसा कि वो हमेशा करते आए हैं। अब भाग्य भी इंतजार कर रहा था Jim Corbett का तल्ला देश के लिए। इसीलिए जिस दिन Jim Corbett ने डिसाइड किया कि वो नैनीताल से चलेंगे, उसी दिन तल्ला देश के मैन ईटर ने अपना 115वां शिकार किया। उसने एक बच्चे को मार दिया तल्ला कोट गांव के पास। कॉर्बेट ने अपना घर छोड़ा, अपने साथ लिए छह आदमी और चल पड़े काठगोदाम की तरफ, जो था रेलवे स्टेशन। अब कॉर्बेट का इरादा था काठगोदाम से ट्रेन पकड़कर टनकपुर तक बाई रेल जाने का। टनकपुर शारदा नदी के किनारे एक बड़ा सा टाउन है, उसके दूसरी तरफ नेपाल का टाउन है ब्रह्मदेव मंडी। अब टनकपुर से कॉर्बेट का इरादा था तल्ला देश तक पैदल जाने का। अब Peter Byrne बताते हैं कि टनकपुर वो जगह है जब वो शिकार करते थे तो वहां से अपनी सप्लाईज लेते थे। गैसोलिन यानी कि पेट्रोल, केरोसिन, चावल, चीनी, चाय की पत्ती, सब्जियां, फल और मचान बनाने के लिए रस्सी, कैंपिंग के सामान में जो उपकरण चाहिए होते थे वो भी लेते थे यहीं से। उस टाइम पर एक छोटा सा टाउन था जिसमें गलियों में गंदगी भी होती थी, गाय का गोबर भी होता था, छोटी छोटी गलियां थीं, आवारा कुत्ते भी थे वहां पर और छोटी छोटी झोपड़ियां थीं जो कि दुकानों के रूप में चलती थी। एक तरह से बोला जाए तो टिपिकल इंडियन सिटी जिसमें कुछ भी खास नहीं था, सिंपल ऐसे बहुत सारे टाउन्स हैं इंडियन सब कॉन्टिनेंट में। लेकिन एक तरफ नेपाल है, एक तरफ टनकपुर, और इसके साथ बहुत बड़ा लेजेंड जुड़ा हुआ है जो कि रिलेटेड है दो टाइगर और एक हाथी की फाइट से। ये कहानी कुछ ऐसी है कि एक ब्रिटिश डेप्यूटी कमिश्नर थे कॉर्बेट के भी काफी पहले। उनको नींद से जगाया उनके सर्वेंट्स ने और बोला, शारदा नदी के किनारे पर बहुत बड़ी लड़ाई चल रही है, दो भूखे टाइगर्स ने एक हाथी पर हमला कर दिया है और उसे मारने और खाने पर तुले हुए हैं। ये कुछ बताया नहीं जा सकता कि रात के अंधेरे में डेप्यूटी कमिश्नर ने कितनी फाइट अपनी आंखों से देखी, लेकिन जो सुबह वहां पर निशान मिले उससे मालूम चल गया कि खंडहर बताते हैं कि इमारत बुलंद थी, यानी जो निशान थे उससे मालूम चल गया था कि जो लड़ाई हुई थी वो बुलंद थी। अब दोनों टाइगर्स ने हाथी को मार दिया था और उसके बाद जितना उसे खा सके थे उन्होंने खा लिया था और उसके बाद चले गए थे नेपाल की तरफ। अब Jim Corbett के टाइम पर काठ गोदाम से टनकपुर के लिए कोई डायरेक्ट ट्रेन नहीं थी, तो उन्हें रास्ते में ट्रेन बदलनी पड़ी बरेली में और पीलीभीत में। अब Jim Corbett ने पीलीभीत में स्टे नहीं किया था। पीलीभीत भी एक नॉर्मल टाउन था और पीटर बोलते हैं, एक बार मैंने भी जाने की कोशिश की थी काठ गोदाम से टनकपुर, लेकिन मेरी ट्रेन मिस हो गई थी पीलीभीत में क्योंकि मेरी ट्रेन लेट थी। स्टेशन मास्टर ने मुझे बताया कि अगली ट्रेन मुझे सुबह नौ बजे मिलेगी। पहले पीटर ने प्लान किया कि स्टेशन के प्लेटफॉर्म पर ही अपना कैंप लगा के रात गुजारी जाए, लेकिन वहां पर बहुत भीड़ थी क्योंकि आसपास कोई फेस्टिवल चल रहा था और बहुत सारी पब्लिक ट्रेन पकड़ने के लिए स्टेशन पर जमा थी। दूसरा उपाय यह था कि स्टेशन के बाहर निकला जाए, किसी खेत में जाया जाए और वहां पर अपना कैंप लगाया जाए। लेकिन बारिश बहुत जोरदार हो रही थी तो स्टेशन मास्टर ने बोला, आप किसी होटल में रुक जाइए। तो मैंने स्टेशन मास्टर की सलाह मान ली क्योंकि मेरे साथ थे तीन लोग। गली कूचों से निकलते हुए थोड़ा बदबूदार से होटल जिसका नाम था अशोका, उसमें मैं पहुंचा। फिर जो होटल के रिसेप्शन पर बाबू बैठा था, मैंने उसे पैसे दिए, दो रूम लिए, एक अपने लिए एक अपने आदमियों के लिए, और चढ़ गया थर्ड फ्लोर पर। रूम बदबूदार थे, जहां वहां लाशें पड़ी थी कॉकरोचों की, और स्मेल कुछ ऐसे आ रही थी जैसे आदमी का यूरिन हो। चादर भी गंदी थी, कमरे में प्रॉपर रोशनी भी नहीं थी। पुराने गेस्ट ने जो धब्बे छोड़े थे चादर पे वो भी नजर आ रहे थे, लेकिन कोई बात नहीं, हम इस बात पर खुश थे कि बारिश से बचाव हो रहा है। पीटर बोलते हैं, मैंने अपने आदमियों से कहा सुबह मिलेंगे। फिर मैंने होटल के रूम का दरवाजा बंद कर लिया, पंखे को फुल किया और सो गया पलंग पर बनियान और शॉर्ट्स पहन के, क्योंकि गर्मी बहुत थी। अब मेरा अंदाजा है आधा घंटा बीता होगा कि मेरी नींद खुल गई। मुझे अपने हाथों पर और पैरों पर कुछ महसूस हुआ जैसे किसी ने मुझे काटा है। अब जिसने काटा था वो काटने की चुभन मैं पहचानता था, वो थी मच्छर के काटने की चुभन। लेकिन मुझे आश्चर्य यह था कि फैन फुल स्पीड में चल रहा था, मैं उसके नीचे सो रहा था। जब फैन फुल स्पीड पर चलता है तो मच्छर काट नहीं पाते हैं, फिर इन मच्छर ने काटा कैसे?
अब पीटर सोच रहे थे कि भारत के जो मच्छर हैं वो बिल्कुल जिद पे आ जाते हैं जब वो इंसान के खून की सुगंध पा जाते हैं, लेकिन उनके पंखों का डिजाइन इस तरह नहीं है, वो तेज हवा में नहीं उड़ सकते। और जब पंखा तेज हवा दे रहा हो ऐसे में वो अपना बैलेंस नहीं बना पाते। फिर पीटर को अंदाजा हुआ कि ये जो काट रहे हैं ये मच्छर नहीं है, ये खटमल हैं और ये कॉमन होते हैं इंडिया के होटल्स में। मैंने जल्दी से लाइट जलाई, पलंग से उछला और देखने लगा कि कोई नजर आ रहा है क्या। अब जब इन्होंने देखा तो जहां ये सो रहे थे, जहां वो रिंकल्स थी इनके सोने की, वहां बहुत सारे मच्छर एक आर्मी की तरह से राउंड लगा रहे थे, कोशिश कर रहे थे कि हवा से पार पाके इनके गरम गरम खून का स्वाद उठाएं। तभी उन्होंने देखा कि पलंग के जो पाए हैं उन पर भी कुछ क्रीचर्स चढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। ये समझ गए कि इनका क्या प्लान है। मच्छरों ने पीटर का खून पीने के लिए जो प्लान बनाया था वो ये था, पहले वो पंखे के नीचे आते थे, पंखे की हवा से जमीन पर गिर जाते थे, फिर जमीन से रेंगते रेंगते पलंग के पाए को पकड़कर ऊपर चढ़ते थे। यहां उनका सामना होता था पंखे की तेज हवा से। वो अपने पैर मजबूती के साथ चादर में जमाते थे, गिरते पड़ते किसी तरह से काट लेते थे, वरना फिर से नीचे गिर जाते थे। इसी टाइम पर पीटर को अपने आदमियों की बड़बड़ाने और फुसफुसाने की आवाजें आ रही थी। पीटर समझ गए कि उनके ऊपर भी ऐसा ही हमला हो रहा है और वो भी जूझ रहे हैं मच्छरों की आर्मी से। पीटर ने वो चादर ली, अपने चारों तरफ लपेटी, पैरों के नीचे भी दबा दी और लाइट बंद कर दी। और इन्हें पता था कि मच्छरों की आर्मी आसपास है, तो बीच-बीच में ये करवट बदल लेते थे ताकि इनके वजन के नीचे बहुत सारे मच्छर दब जाएं। और सुबह उठ के देखा ऐसा ही हुआ था। अब किसी तरह से उन्होंने रात गुजारी जिसमें से यूरिन की स्मेल आ रही थी। पूरे शरीर में मच्छरों के काटने के निशान लिए हुए पीटर चल पड़े और ये मन ही मन सोच रहे थे, अब मैं समझ गया कॉर्बेट Tallades जाते वक्त पीलीभीत में क्यों नहीं रुके थे। दोस्तों, इनका एक्सपीरियंस खराब होगा पीलीभीत का। मैं पीलीभीत में रुका था, मुझे एक भी मच्छर ने नहीं काटा। तो ये पीटर का वर्णन है पीलीभीत के बारे में। मेरा एक्सपीरियंस पीलीभीत में बहुत अच्छा था। अब Jim Corbett, जिनकी की ट्रेन पीलीभीत में छूटी नहीं थी, और वो पहुंच गए टनकपुर। उसके बाद कॉर्बेट गए टनकपुर के डाक बंगले। वहां उनके आदमियों ने उनके लिए खाना पकाया। इन लोगों ने खाना खाया और चल पड़े शारदा रिवर की तरफ। इनको जाना था 24 मील की दूरी पर और पहुंचना था काला डूंगा के डाक बंगले पर।
दोस्तों, काला डुंगी अलग है, काला डूंगा अलग है। काला डुंगी वो है जो Jim Corbett का समर होम है, आज भी वहां पर म्यूजियम बना हुआ है। मेरा उसके बारे में वीडियो है चैनल पर। आजकल वहां पर एक मोटर रोड है जो जाती है, लेकिन कॉर्बेट के टाइम पर केवल एक ट्रेल था जो पहुंचता था पूर्णागिरी, और पूर्णागिरी पहुंचने के बाद ये रोड दो तरफ डिवाइड हो जाती थी। एक रास्ता जाता था पूर्णागिरी और दूसरा नदी के ऊपर पश्चिम दिशा की तरफ जाता था, और ये रास्ता पहुंचता था काला डूंगा। अब कॉर्बेट ने उस हाइक को करना शुरू किया। पीटर बोलते हैं उसी हाइक को मैंने भी किया था जब मैं चुका और ठाक मैन ईटर के ऊपर रिसर्च कर रहा था। इस रास्ते में एक पुरानी ट्रामवे का रास्ता है जो कि ब्रिटिश कॉन्ट्रैक्टर जेपी कॉलियर के द्वारा बनाई जा रही थी। एक कॉन्ट्रैक्ट हुआ था ब्रिटिश महाराजा और नेपाल के महाराजा के बीच में, जहां पर वन मिलियन क्यूबिक फीट साल की लकड़ी काटी जानी थी और नेपाल से लाई जानी थी भारत। इसके लिए कॉलियर ने एक ट्रामवे बनाई थी जो कि चार माइल्स की दूरी तय करती थी शारदा रिवर के पश्चिम दिशा की तरफ। और जहां पे रेलवे लाइन खत्म होती थी वहां पर कॉलियर ने स्टील के वायर बिछा दिए थे, जिससे नदी में लट्ठे तैराए जाते थे और स्टील के वायर की मदद से दूसरी तरफ खींच लिए जाते थे। और यही वो इलाका है जहां पर white grass plain wildlife sanctuary है। जहां पर पीटर 1950 और 60 में शिकार किया करते थे। जब कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो गया तो ट्राम लाइन को बंद कर दिया गया और जो लोहे की पटरियां थी वो उखाड़ ली गई और उसको इंडिया में दूसरी जगह पर इस्तेमाल कर लिया गया। और जो छोटे छोटे स्टीम इंजन थे उन्हें भी वहां से ले जाया गया और काम पर लगा दिया गया। केवल एक स्टीम इंजन जो कि खराब था वहीं छोड़ दिया गया और जिसे वहां पर देखा जा सकता है। और जिस जगह पर वह स्टीम इंजन है उस जगह का नाम है हीरापुर। मिस्टर नर बहादुर बिष्ट जो कि हीरापुर के जमींदार थे और जिन्होंने रूपल मैन ईटर के बारे में मुझे जानकारी दी थी, वो कॉलियर को जानते थे। कॉलियर की वाइफ जब यहां पर आई थी तो उन्हें एक स्पेशल डब्बे में लेके आया गया था। वो डब्बा शायद मोबाइल ऑफिस था कॉलियर का, शायद लिविंग क्वार्टर्स भी था। मिस्टर नर बहादुर बिष्ट ने याद किया कि कॉलियर की वाइफ ब्रिटिश लेडी थी, काफी लंबी थी, लंबी लंबी वाइट ड्रेसेस पहनती थी और ऊंचे ऊंचे बूट पहनती थी। नर बहादुर बिष्ट जी अभी एक्सपायर हो गए, लेकिन जब वो एक्सपायर हुए उसके पहले उन्होंने मुझे एक बात बताई थी कॉलियर के बारे में। नर बहादुर बिष्ट की फैमिली में से किसी ने कॉलियर से कहा था कि उन्हें एक बारह बोर की बंदूक ला दो। कॉलियर को कंफ्यूजन हो गया, उन्हें लगा कि बारह बोर की नहीं बारह बंदूकें लानी है, और उन्होंने बारह बंदूकें ला के दे दी नर बहादुर बिष्ट को, जिसमें से एक बंदूक उनके पास आज भी है। अगले दिन कॉर्बेट जल्दी चले।
वो काला डूंगा भी क्रॉस कर गए और रिवर के किनारे वाला गांव चुका भी क्रॉस कर गए। उनका टारगेट था अगले दिन ऊंचे रिज पर पहुंचना, जो कि नदी के दूसरी तरफ है, Tallades में। अब थोड़ा आगे चल के कॉर्बेट पहुंच गए सूर्य खोला। यहां से काफी खड़ी चढ़ाई थी और एक छोटा सा गांव था जिसका कि इनको नाम नहीं पता। अब जिस गांव पे ये पहुंचे थे ये अभी भी हजार फीट की नीचाई पर था उस रिज से, लेकिन कॉर्बेट और उनके साथी थक के चूर चूर हो गए थे। तो उन्होंने डिसाइड किया रात तो यहीं गुजारेंगे। कॉर्बेट ने अपने आदमियों के रुकने के लिए एक घर में व्यवस्था करा दी और खुद एक स्ट्रीम के किनारे कैंप लगाया। वो स्ट्रीम जिससे उस गांव के परिवारों के लिए पानी जाता था। अब कॉर्बेट के साथ कंपनी के लिए एक लालटेन थी और एक बंदूक थी जो कि थी point two seven five Rigby Mauser, जो कि उन्होंने खरीदी थी कलकत्ता से। कॉर्बेट को शायद खबर मिल गई होगी रीसेंट शिकार जो कि मैन ईटर ने किया था, क्योंकि बिल बेंस जो कि डेप्यूटी कमिश्नर थे उन्होंने टेलीग्राफ यानी कि तार कर दिया होगा, क्योंकि नैनीताल और टनकपुर टेलीग्राफ लाइन से कनेक्टेड था। और शायद इसीलिए Jim Corbett ने उस मैन ईटर से निपटने का प्लान बना लिया था। उनका पहला प्लान था यह पता करना कि मैन ईटर उस बच्चे को, उस लड़के को जिसका कि उसने शिकार किया है, कहाँ लेकर गया है। कॉर्बेट ऐसा इसलिए करना चाहते थे कि मैन ईटर अपने शिकार के आसपास ही रहता है, उसे खाने के बाद भी अगर उसे डिस्टर्ब ना किया जाए। और ये इनके hunting प्लान के लिए जरूरी था क्योंकि इससे उनको काफी कम इलाका ढूंढना पड़ता और इससे इन्हें टाइग्रेस के hunting रूट का भी पता चल जाता, क्योंकि वो कई साल से उस इलाके को इस्तेमाल कर रही थी। यहाँ पर पीटर बोलते हैं कि टाइगर अगर उन्हें डिस्टर्ब ना किया जाए तो इलाके से माइग्रेट नहीं करते। अगर उस इलाके में सब कुछ है, पानी, खाना, छिपने की जगह, तो वो एक ही इलाके में सालों तक रहते हैं। पीटर बोलते हैं कि जब मैं शिकार किया करता था 1950 और 1960 के दशक में वाइट ग्रास प्लेन्स में, वहां पर एक टाइग्रेस का निवास था एलिफेंट ग्रास में। एक जगह थी सुंदरी झाल, उसके पास में, और ये सुंदरी झाल बाउनी रिवर के बहुत पास था। पीटर बोलते हैं हमने उसे गोली नहीं मारी क्योंकि जब मैं ट्रॉफी कलेक्शन पर जाता था तो मेरे जो क्लाइंट्स थे उन्हें मेल टाइगर चाहिए था, वो फीमेल यानी कि टाइग्रेस को नहीं चाहते थे। अब उस टाइग्रेस का जो छिपने का अड्डा था, जो गुफा थी, वहां पर तरह तरह के जानवरों की हड्डियां थी और ये बात दर्शाती थी कि वो अपने शिकार को अपने घर ले जाती है खाने के लिए। वो टाइग्रेस करीब करीब 10 सालों तक वहीं रही और इस दौरान उसने 2 बार कब्स को भी जन्म दिया। अगले दिन सुबह कॉर्बेट जल्दी उठे नहाए उस स्ट्रीम में, अपनी बंदूक में ऑयलिंग की और चल पड़े। अपने आदमियों से इन्होंने बोल दिया था कि पीछे पीछे आ जाना। और उस दौरान कम्युनिकेशन एक गांव से दूसरे गांव ठप्प था, क्योंकि मैन ईटर का आतंक था। तो जिस गांव में ये लोग रुके थे उस गांव के लोगों को मालूम नहीं था कि उस मैन ईटर ने दूसरे गांव में एक बच्चे को मारा है, एक लड़के को मारा है। तो कॉर्बेट ने चांस लिया और जो उनको नजदीक गांव समझ में आ रहा था उस तरफ चल पड़े। अब उनको एक फॉरेस्ट रोड मिली जिसमें रास्ते दो तरफ जाते थे। अब उस फॉरेस्ट रोड में एक रास्ता पूरब से पश्चिम दिशा की तरफ जाता था। तो जो रास्ता पूर्व की तरफ जा रहा था, इन्हें अंदाजा था कि यह शारदा रिवर के पास जाएगा। तो इन्होंने पश्चिम के जाने वाले रास्ते में क्रॉस का निशान बना दिया, पूर्व की दिशा में जाने के लिए निशान बना दिया, ताकि इनके आदमियों को पता चल जाए कि ये कहाँ गए हैं, क्योंकि इनको उम्मीद थी कि नदी के ऊपर ही कहीं जाएगा ये रास्ता। अब ये पूर्व दिशा की तरफ चलते रहे। करीब एक घंटा चलने के बाद एक गांव पहुंच गए जिसका कि नाम था तमाली। यहां पर गांव वालों ने बताया कि मैन ईटर इनके इलाके में पिछले आठ से दस सालों से काम कर रहा है और जो लास्ट विक्टिम इस इलाके में थी वो थी एक महिला, और वो उसे मारकर नीचे की खेत की तरफ ले गया था पिछले महीने की बीस तारीख को। अब गांव वालों ने कॉर्बेट से रिक्वेस्ट करी कि उनके ही गांव में रुक जाइए और उनकी मदद करिए, उन्हें बचाइए मैन ईटर से, क्योंकि अभी महिला को मारे हुए ज्यादा दिन नहीं हुए हैं, तो मैन ईटर यहीं कहीं होगा। कॉर्बेट वहां रुक जाते, लेकिन मैन ईटर ने जो लड़के को मारा था वो हाल ही में मारा था, तो वहां पर जाने से मैन ईटर को मारने के चांसेस ज्यादा थे। अब कॉर्बेट वापस चल पड़े उस पश्चिम दिशा की तरफ जाने वाली रोड की तरफ। अब वहां पर जो उन्होंने निशान बनाया था एक लकड़ी से, उसको मोड़ दिया पूरब से पश्चिम दिशा की तरफ, ताकि उनके आदमी जब आए तो वो समझ जाए कि Jim Corbett गए हैं पश्चिम दिशा की तरफ। तो दोस्तों इस एपिसोड में इतना ही, बाकी की कहानी कवर करेंगे अगले एपिसोड में। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए ऑल the best, Vande Mataram.